चलिए तो शुरू करते हैं। तो फिर अभी अपन एनालिसिस करने वाले हैं Kalyani Investment Company Limited का। इनकी जो करंट प्राइस चल रही है वो चल रही है five thousand nine hundred twenty six point nine five rupees की, और जो बुक वैल्यू है वो है eighteen thousand five hundred eighty one rupees की, और पेट्रोस्की स्कोर सिक्स का है। तो शुरू करने के पहले जैसा हम हर बार कहते हैं कि आप लोगों को अपना जो भी व्यू बनाना है वो हमारे फ्रेश एनालिसिस के बेसिस पर ही बनाएं। जो हमारे यहाँ स्टूडेंट्स हैं उनके एडमिशन है तो उनको तो फ्रेश एनालिसिस ही मिलता है, लेकिन जो पुराने व्यू जो वीडियोस को भी देखते हैं वो फ्रेश वीडियो आकर के देखें एनालिसिस का और उसके बेसिस पर ही व्यू बनाएं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, उससे आप लोगों को एकदम फ्रेश व्यू ही मिलेगा, फ्रेश एनालिसिस ही मिलेगा। उसी बेसिस पर कोई भी व्यू बनाएं अपने आगे के investments के लिए। चलिए अब अपन देख लेते हैं पहले। तो ये जो कंपनी है बेसिकली एक investment company है जिसमें इन्होंने बताया है कि इनकी सिक्सटी परसेंट की जो नेट एसेट्स हैं वो इक्विटी शेयर्स के फॉर्म में होल्डिंग है, और नाइन्टी और उसके बाद फिर while more than ninety percent net assets in the form of investment equity preference. तो इन्होंने अपना ब्रेकडाउन दिया है पूरा किस किस हिसाब से क्या होल्डिंग है, बाकी investment company है ये। प्रोज एंड कॉन्स से पहले देखें तो पहले बुरी चीज़ें देख लेते हैं। कंपनी अच्छा प्रॉफिट दिखा रही है, रिपीटेड प्रॉफिट दिखा रही है, लेकिन डिविडेंड नहीं पे आउट किया, तो ये पूरी तरह बुरी चीज़ नहीं होती है। और कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी है वो जो है वो लो है, zero point seven three percent ही है केवल लास्ट थ्री ईयर से। अब अगर प्रोज में बात करें तो कंपनी डेट फ्री है और कंपनी का स्टॉक जो है zero point three two times trade कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से। और जैसा कि अपन ने अभी यहाँ थोड़ी देर पहले देखा, और यहाँ पे अगर अपन देखें तो zero point three two times लिखा है, लेकिन अगर आप देखें तो इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। अब अगर इसमें देखें कंपनी का जो एक्सपेक्टेड है वो अच्छा गुड क्वार्टर एक्सपेक्टेड है कंपनी का। अब चलिए और देखते हैं अपन। अब यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करें तो हर क्वार्टर यहाँ प्रॉफिट में 23 करोड़ का अच्छा खासा प्रॉफिट है इनका मार्च 2024 में, और उसके पहले 2 करोड़ का था, उसके पहले वाले क्वार्टर में उसके पहले 30 करोड़ का था। तो प्रॉफिट्स में ही है, लगातार जंप होता रहा है। तो अपना कभी इनका सितंबर इनके लिए अच्छा रहा है क्वार्टर, अगर अपन देखें यहाँ पे थर्ड क्वार्टर अच्छा रहा है इनके लिए तो 29 करोड़, 30 करोड़, फिर यहाँ इस बार मार्च में ही इनको 30 करोड़, 23 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट हो गया है। अब अगर अपन यहाँ ईयरली बेसिस पर देखें तो 57 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट है ईयरली बेसिस पर 2024 में। 2023 में 43 करोड़ का था, उसके पहले 26 करोड़ का था, उसके पहले 8 करोड़ का था। तो पिछले चार साल से ग्रेजुअल इंक्रीज और अच्छा खासा जंप भी है। और इसी तरीके से इनका यह जो है लास्ट इनका जो नेगेटिव था 5 करोड़ का वो 2013 में, तो काफ़ी समय पहले था, 11 साल पहले। अब देखते हैं और आगे कैश फ्लो की अगर अपन बात करें तो माइनस सेवन करोड़ का ऑपरेटिंग एक्टिविटी में है, सेवन करोड़ का यहाँ पे जो है इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में पॉजिटिव कैश फ्लो है, और नेट कैश फ्लो जो है वो नेगेटिव है, जीरो का है, लेकिन नेगेटिव जीरो, तो ओवरऑल बैलेंस जो है न्यूट्रल कैश फ्लो है। अब अगर अपन देखें यहाँ पे, अब यहाँ पे अपन यहाँ इनकी होल्डिंग की बात कर लेते हैं, शेयर होल्डिंग पैटर्न की। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में seventy four point nine eight percent promoter holding है, one point three nine percent F I S की होल्डिंग है, zero point one three percent D I S की होल्डिंग है, और पब्लिक होल्डिंग है twenty three point four nine percent की। तो काफ़ी बड़ी होल्डिंग यहाँ प्रमोटर्स के पास में ही है। अब चलिए देखते हैं अपन यहाँ पे इनके लिए क्या व्यू बनाया जा सकता है।
अगर अपन यहाँ पिवट को डिलीट कर दें, हम जो है सिक्स थाउजेंड टेन रुपीज़ के बाद ही बनाएंगे, सिक्स जीरो वन जीरो के बाद ही हम कुछ व्यू बनाएंगे, क्योंकि पिछला सेशन ट्वेंटी परसेंट की रैली कर चुका है, नाइन हंड्रेड एट्टी सेवन रुपीज़ होता है, जो कि अच्छी खासी रैली इसमें ऑलरेडी हो चुकी है। तो इस वजह से हम यहाँ काफ़ी सावधानी से सिक्स थाउजेंड टेन के बाद काफ़ी कम क्वांटिटी में, क्योंकि आप देखिए यहाँ पे ए टी एच के पास में भी है, ए टी एच के पास क्या ए टी एच पर ही है। अगर अपन एक बार थोड़ा और बड़े टाइम फ्रेम में देखना चाहें अगर, तो देख सकते हैं यहाँ पे, यस, अभी तक इस लेवल पे कभी नहीं पहुँचा था। तो अब यहाँ सिक्स थाउजेंड टेन के बाद ही हम कुछ व्यू बनाएंगे, कम क्वांटिटी में ही एंटर करना सही होगा, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी हाई प्राइस है ये। अब लेट्स सी हाई प्राइस है या नहीं है, वो तो ओनली कंपेरेटिव होता है हर स्टॉक के लिए कि उसकी ओवरऑल इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से कैसा क्या है, बट स्टिल हम सिक्स थाउजेंड टेन के बाद ही बनाएंगे। और जैसा हमने हम हमेशा कहते हैं, अपनी क्वांटिटी का हमेशा ध्यान रखिए, क्वांटिटी, क्वांटिटी ही आपको जो है वो वन परसेंट जो एस एल का हमारा रूल है उसके बेसिस पर आपको बड़े नेगेटिव से बचाएगी। अगर आपकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है तो वन परसेंट का एस एल पहले से अगर आपने कैलकुलेट नहीं किया है तो वो भी आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। ऐसा नहीं होने देना है अपने को। वो है सिक्स थाउजेंड टेन रुपीज़ के बाद अगर आपको अपना कोई व्यू बनाना है तो बना सकते हैं। क्वांटिटी कम रखिए, उतनी रखिए जितने का अगर वन परसेंट पर एस एल लगे तो आपको बहुत ज़्यादा नेगेटिव का सामना ना करना पड़े। तो बस इतना ही है, फिर नेक्स्ट मिलते हैं आप लोगों से। ओके।